नमस्कार साथियों, the life channel में आपका एक बार फिर स्वागत है। मैं हूं सिद्धार्थ। आप अपने धन की सुरक्षा किस हद तक कर सकते हैं? आज के ज़माने में फ्रॉड करने वाले लोग इतने ज़्यादा एडवांस हो गए हैं कि वो आपसे बिना OTP पूछे, बिना किसी लिंक पर क्लिक करवाए आपके खाते से पैसा निकाल लेंगे और आपको पता भी नहीं चलेगा। ऐसा ही एक मामला सामने आया है, दिल्ली का मामला है। एक योगेश यादव करके एक शख्स हैं, उनके खाते से अड़तालीस लाख तिरसठ हज़ार रुपये फ्रॉड करने वाले लोगों ने ऑनलाइन निकाल लिए। पैसा आरटीजीएस के थ्रू निकला है। बताते हैं क्या है पूरा मामला। दिल्ली में एक शख्स हैं योगेश यादव, जो एक सिक्योरिटी सर्विस कंपनी चलाते हैं। पहले उन्हें कुछ ब्लैंक messages आए, उसके बाद उन्हें लगातार लगभग सौ कॉल आए। जब उन्होंने कॉल उठाया तो कॉल करने वाला कोई था ही नहीं, किसी की आवाज़ उन्हें सुनाई नहीं दी। सभी कॉल computrised कॉल थे। जब वो एक कॉल को काटते तो दूसरा कॉल आता, दूसरे को काटते तो तीसरा कॉल आता। इस बात से वो परेशान हो गए। फिर उन्होंने फ़ोन को फ्लाइट मोड पर लगा दिया। कुछ देर बाद उन्होंने फ़ोन से फ्लाइट मोड को हटाया तो उनके पास कुछ messages आए। ये मैसेज थे उनके खाते से रकम निकालने के मैसेज। उनके पास पांच मैसेज आए। पहला मैसेज था 12 लाख रुपए का, दूसरा मैसेज भी 12 लाख रुपए का था, तीसरा मैसेज 10 लाख रुपए का, चौथा मैसेज भी 10 लाख रुपए का और पांचवा मैसेज था चार लाख तिरसठ हज़ार रुपये का। उनसे किसी ने OTP नहीं मांगा, उनसे किसी ने किसी भी लिंक पर क्लिक करने के लिए नहीं कहा। आखिर ये पैसा कैसे निकला? जब उनके पास ये messages आए तो उन्होंने तुरंत बैंक को कॉल लगाया। उनका खाता बैंक ऑफ बड़ौदा में है। उन्होंने बैंक मैनेजर से बात की। मैनेजर ने उनको बताया कि आप 1930 पर कॉल करें। उन्होंने कॉल किया। आखिर ऐसा क्या हुआ कि उनके खाते से इतना पैसा निकल गया और बिना किसी OTP के, बिना किसी लिंक पर क्लिक किए? यही हैं योगेश यादव जी, जिनकी कंपनी के खाते से फ्रॉड करने वालों ने अड़तालीस लाख तिरसठ हज़ार रुपये आरटीजीएस के माध्यम से निकाल लिए। ये अकाउंट स्टेटमेंट है जिसमें साफ दिखाई दे रहा है कि उनके खाते से अड़तालीस लाख तिरसठ हज़ार रुपये पाँच बार में बारह लाख, बारह लाख, दस लाख, दस लाख और चार लाख तिरसठ हज़ार रुपये की किस्तों के रूप में फ्रॉड करके निकाले गए हैं। पैसा निकल जाने के बाद योगेश यादव जी के मोबाइल में ये messages आए।
बाद में उन्होंने अपने साथ हुए फ्रॉड के मामले में संबंधित थाने में एफआईआर भी दर्ज करवा दी है। साइबर एक्सपर्ट का ये मानना है कि ये पैसा शायद sim swapping के दौरान निकाला गया होगा और फ्रॉड करने वाला व्यक्ति बार बार कॉल इसीलिए कर रहा होगा क्योंकि योगेश यादव जी अपना फ़ोन बंद कर दें और सारे OTP fraud करने वाले व्यक्ति तक पहुँचें। कुछ दिन पहले हमने अपने चैनल पर एक वीडियो डाला था, इसमें बताया था कि आजकल ऐसे फ्रॉडस्टर्स रोड पर घूम रहे हैं जो आपसे आपका फ़ोन मांगेंगे और किसी कोड को आपके फ़ोन में डाल करके कॉल फॉरवर्डिंग ऑन कर देते हैं। शायद उनके साथ भी ऐसा ही हुआ होगा। सड़क पर घूमने वाले फ्रॉडस्टर्स जो आपसे आपका मोबाइल मांगते हैं, वो कोई कोड डाल करके कॉल फॉरवर्डिंग ऑन कर देते हैं और सिम की क्लोनिंग कर लेते हैं। जब उनके पास सिम की क्लोनिंग हो जाती है तो आपके पास आने वाले फ़ोन, messages सब उनके पास भी जाने लगते हैं। हमारी बस आपसे यही सलाह है कि किसी भी अनजान व्यक्ति को अपना फ़ोन ना दें, क्योंकि अगर आपने अपना फ़ोन दे दिया, अगर वो फ्रॉड हुआ तो आपके सिम की क्लोनिंग कर सकता है, कॉल फॉरवर्डिंग कर सकता है, आपका पैसा निकाल सकता है। जैसा योगेश यादव जी के साथ हुआ, ऐसा आपके साथ ना हो, आपको सतर्क रहना चाहिए। आशा करते हैं कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल the life को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।